Welcome to PwonlyIAS. आज के सेशन में हम एक बहुत ही स्पेसिफिक इशू एड्रेस करने वाले हैं, that is कि आप अपने कॉलेज के साथ अपनी UPSC की प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं। UPSC फैकल्टीज को एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन मिलता है और वो ये है कि सर हम UPSC की प्रिपरेशन करना कब से शुरू करें, what is the appropriate time. Most of the cases में हमारा आंसर होता है ग्रेजुएशन फाइनल ईयर। तब सवाल आता है कि अगर हम अपनी तैयारी थोड़ा और पहले शुरू करें, फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर भी, तो हम ज़्यादा बेहतर प्रिपेयर्ड होंगे, ज़्यादा अच्छी तरीके से तैयारी कर पाएंगे, और ये आर्ग्यूमेंट बिल्कुल वैलिड है। लेकिन इस आर्ग्यूमेंट के साथ समस्या एक है कि आपका एकेडमिक्स उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपका प्रिपरेशन का पार्ट। कॉलेज सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं होता, आप वहां जाते हैं तो बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज होती हैं जिनसे आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम होती है, आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, और इन सभी चीज़ों को UPSC प्रिपरेशन के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। तो मन में एक जुगलबंदी हमेशा चलती है कि क्या दोनों चीज़ों को बैलेंस किया जा सकता है कि हम अपने कॉलेज में अपने एकेडमिक्स को कॉम्प्रोमाइज़ ना करें और पैरेलली हम UPSC की प्रिपरेशन भी कर लें। हाँ, बिल्कुल ऐसा किया जा सकता है। आप अपने ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के साथ ही UPSC की प्रिपरेशन में लग सकते हैं बिना अपने कॉलेज को कॉम्प्रोमाइज़ किए, लेकिन उसके लिए आपको चाहिए होगा स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन, एक बढ़िया सा टाइम मैनेजमेंट और एक बहुत बढ़िया तरीके की स्ट्रेटजी कि आप कैसे दोनों चीज़ों को बैलेंस करने वाले हैं। तो आइए मैं आपको कुछ बातें बताता हूं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने कॉलेज की प्रिपरेशन के साथ UPSC की प्रिपरेशन को बैलेंस कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप एक रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाइए। उस रियलिस्टिक टाइम टेबल के लिए मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप अपने टाइम टेबल में अपनी प्रिपरेशन का जो बड़ा हिस्सा है उसे शाम के चार बजे के बाद रखिएगा। ये मानकर चलिए कि सुबह आप उठेंगे, अपने कॉलेज जाएंगे, क्लासेस वगैरह करेंगे, उसके लिए थोड़ा बहुत पढ़ाई करेंगे और उसके बाद आप UPSC प्रिपरेशन में लग जाएंगे। आप टाइम टेबल बहुत ऐसा मत बनाइएगा जिससे कि आप आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे डिवोट कर रहे हैं UPSC पे, क्योंकि अगर आपने ऐसा कोई टाइम टेबल बनाया तो फिर आप अपने कॉलेज को कॉम्प्रोमाइज़ करना शुरू कर देंगे और फिर ना तो आपकी कॉलेज की पढ़ाई हो पाएगी और ना ही आपकी UPSC की प्रिपरेशन, और अल्टीमेटली आप जाएंगे फ्रस्ट्रेशन में। तो फोर पीएम एक लैंडमार्क टाइम मानिए, उसके बाद अपनी UPSC प्रिपरेशन के पीरियड को डिवोट कर दीजिए। अपने कॉलेज की स्टडीज़ को प्रियोरिटाइज करिए। प्रियोरिटाइज करने का मतलब ये है कि समय-समय पर ज़रूरत पड़ती है कि आप अपने कॉलेज की प्रिपरेशन को आगे रखें, जैसे कि आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं या फिर आपका कोई, अ, इंटरनल एग्जामिनेशन होने वाला है, आपका सेमेस्टर एग्जामिनेशन होने वाला है। ऐसी कंडीशन में आपको समझना है कि आपका कॉलेज इंपॉर्टेंट है और इन एग्जाम्स में बेहतर परफॉर्म करना ज़रूरी है। ऐसी कंडीशन में आप अपनी एग्जाम की इस पार्ट को थोड़ा प्रियोरिटाइज करिए और UPSC प्रिपरेशन को थोड़ा सा डिम लाइट में बना के आप अपने एग्जाम में बेहतर परफॉर्म करने की कोशिश करिए। और ये प्रियोरिटाइजेशन कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए। जैसे ही आपको गैप मिले, आपके इंटरनल एग्जामिनेशन हो चुके हैं, अब आप अगेन एनर्जी के साथ UPSC प्रिपरेशन पे लग जाइए। लेकिन जैसे ही आपका अगेन सेमेस्टर आता है, आप फिर से अपने सेमेस्टर को प्रियोरिटाइज कर लेंगे, या फिर असाइनमेंट लिखना है तो फोकस आपका असाइनमेंट पर होगा, उसे आप बढ़िया तरीके से लिखेंगे और जैसे ही वो कंप्लीट हो गया UPSC पे स्विच कर जाएंगे। ये प्रियोरिटाइजेशन बहुत जरूरी होगा। अगर आपने इस प्रियोरिटाइजेशन को ध्यान में नहीं रखा तो फिर आप अपने कॉलेज की पढ़ाई को नजरअंदाज करेंगे और फिर आपका परफॉर्मेंस गिरता चला जाएगा।
आप हमेशा अपने शेड्यूल में गैप्स को यूटिलाइज करिए। गैप्स को यूटिलाइज करने का मतलब यह है कि आप हमेशा इस बात को ध्यान में रखिए कि आप दो चीज़ें एक साथ कर रहे हैं। मतलब आप अपना ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर रहे हैं, एट द सेम टाइम आप अपना UPSC भी प्रिपेयर कर रहे हैं, और आपका जो भी ग्रेजुएशन का पार्ट है, बीए, बीएससी, बीकॉम, मेडिकल या फिर इंजीनियरिंग, उसमें आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। अगर आप दोनों की इक्वल इंपॉर्टेंस को मेंटेन करना चाहते हैं तो आपके पास समय की कमी होगी, और समय की इस कमी को फिल करने के लिए आप फिलर्स का यूज करिए। फिलर्स का मतलब ये है कि अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो ट्रेवल करते वक्त आप कोई भी ऑडियो फाइल सुनते हुए जाइए, करंट अफेयर्स या कुछ भी और जो आपने वीडियो के फॉर्म में कैटर किया हुआ है, ताकि आप उस टाइम को यूज कर लें। सपोज करिए कि आप अपने लिए कभी कुछ पकाते हैं तो पकाते वक्त कान में सुनते रहिए और कुछ पकाते रहिए, या आप कुछ भी और काम कर रहे हैं जिसमें आपका मेंटल एंगेजमेंट नहीं है, रेदर फिजिकल एंगेजमेंट है, तो ऐसी स्थिति में आप उस टाइम गैप को यूटिलाइज करिए और कुछ न कुछ कान में लगा के ईयरफोन एंड ऑल आप उस चीज़ को अपना एकेडमिक्स पर्सपेक्टिव से कुछ न कुछ सुनते और पढ़ते रहिए। गोल्स आपके रियलिस्टिक होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने ये बना लिया कि मैं ट्वेंटी डेज में पॉलिटी कंप्लीट करूंगा। अब ट्वेंटी डेज में ऑफकोर्स पॉलिटी कंप्लीट की जा सकती है, लेकिन ऐसा करते वक्त आपको सारी चीज़ों को असाइड करना होगा जो कि आप नहीं कर सकते because you are in college. तो आपके जो गोल्स हों वो ऐसे हों कि उसमें आपके एकेडमिक्स की जगह हो, और ऐसा नहीं कि आप एकेडमिक गोल्स इतने ज़्यादा बना लें कि आपने UPSC को ही साइडलाइन कर दिया। वहां पर दिखेगा कि आप अपनी UPSC प्रिपरेशन को लेकर बहुत ज़्यादा सहज नहीं हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा सीरियसली उसे नहीं कर रहे हैं। आपको करंट अफेयर्स से लगातार अपडेटेड रहना होगा। अब ये सवाल आता है कि अगर आप अपने ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर से करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो क्या जब आप एग्जाम देंगे तीन, चार या पाँच साल बाद तो क्या ये करंट अफेयर्स आपके काम आएगा? मे भी ना आए, लेकिन फिर भी आपको देश दुनिया की सारी बातें पता होनी चाहिए। करंट अफेयर्स सिर्फ एग्जाम में लिखने के लिए नहीं होता, बल्कि करंट अफेयर्स को लेकर आपकी जो कन्वेंशनल अंडरस्टैंडिंग होती है वो भी बेहतर होती है। कई सारे कन्वेंशनल टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो आप किताबों में पढ़ तो लेते हैं, लेकिन आपको कभी भी उनका एप्लीकेशन नहीं मिलता, और उनका जो एप्लीकेशन है वो आपको हमेशा करंट अफेयर्स में मिलता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपके दिन का एक घंटा हर दिन करंट अफेयर्स पर डिवोटेड होना चाहिए। I will recommend कि आप इस टाइम को मॉर्निंग में रखिए। मॉर्निंग में मैं कह रहा हूं कि आप कुछ और मत रखिए, मॉर्निंग के टाइम में आप करंट अफेयर्स को रख दीजिए, उसके बाद आप अपना कॉलेज में जाइए, पढ़िए, कोई भी कॉलेज में प्रोग्राम एंड ऑल हो रहा है उसमें पार्टिसिपेट करिए, कोई एडिशनल एक्टिविटी है उसमें पार्टिसिपेट करिए, और शाम के चार बजे के बाद का समय आप UPSC को डिवोट कर दीजिए। उसके बाद सोने तक का समय आपका UPSC का है। हाँ, मैंने कहा कॉलेज प्रायोरिटाइज आप कर सकते हैं, जरूरत लगे कि अब इस टाइम को भी हमें कॉलेज के लिए यूटिलाइज करना है, you can go for it as well. ठीक है, अपने स्टडी मटेरियल को बहुत ही वाइजली चूज करिएगा, क्योंकि आपके पास समय की कमी है, आपको कॉलेज भी कंप्लीट करना है, UPSC भी करनी है। तो अगर आप बहुत सारे UPSC मटेरियल के लिए जाएंगे तो आप इतने हैफेजर्ड हो जाएंगे कि आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। ऐसी कंडीशन में आपको सिंगल सोर्स पे स्टिक करना होगा। बहुत ध्यान से एक सोर्स को पिक करिए जिससे आप अपनी प्रिपरेशन करने वाले हैं, और उसी सोर्स को बार-बार कंप्लीट करने की कोशिश करिए। ध्यान दीजिए, आपके पास आगे एग्रेसिव स्टडी का टाइम होगा, तो अभी के लिए आप अपनी एक जो जनरल स्टडी है उसके लिए एक सिंगल सोर्स को स्टिक करके उस पर ज्यादा ग्रिप बनाने की कोशिश कर सकते हैं।
अगर हम आगे बढ़ें तो आपको स्टडी ग्रुप्स ज्वाइन करने चाहिए। अब ऐसा तो नहीं कि आप अपने कॉलेज में, अपनी क्लास में इकलौते ऐसे व्यक्ति होंगे जो अपने कॉलेज के साथ UPSC के प्रिपरेशन में जाना चाहते हैं, और भी लोग आपके सिमिलर माइंडसेट के आपको मिल जाएंगे। आप तीन से चार लोगों का एक ग्रुप बनाइए जो बिल्कुल वैसे ही प्लान करना चाहते हो जैसे कि आप। अगर आपका मन उनके साथ मिलता है तो आप उनके साथ प्रिपरेशन में लग जाइए। इससे टारगेट्स को बनाना, उन्हें अप्लाई करना, एक दूसरे के साथ डिस्कशन करना और ये रियलाइज कर पाना कि जो टारगेट्स बनाए गए थे पूरे ग्रुप के द्वारा मिलकर उन्हें अचीव किया जा पा रहा है या नहीं, ये बहुत ही आसान हो जाएगा। एक बात जो UPSC प्रिपरेशन का बेस है and that is regular revision. आप इस चीज को अगर नजरअंदाज करते हैं तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे। इनफैक्ट ये तो आपके एकेडमिक्स में भी जरूरी है। आप जो कुछ भी पढ़ते हैं उसके लिए आपको प्रॉपर रिविजन का टाइम कैटर करना होगा। अगर आपने रिविजन नहीं किया है तो आपने हफ्ते में पांच दिन या छह दिन क्या पढ़ा है इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सब कुछ पढ़ते जाइए और वो गायब होता चला जाएगा। तो रिविजन उतना ही इंपॉर्टेंट होगा जितना कि आप पढ़ेंगे। और अब जो मैं बात आपको बताने जा रहा हूं वो आपके इस बैलेंस प्रिपरेशन का की है, and that is adapt and adjust. आपको लगातार चीजों में बदलाव करना होगा, आपको स्विच करना होगा UPSC प्रिपरेशन से एकेडमिक्स में और एकेडमिक प्रिपरेशन से UPSC में। आप इस काम को करने में जितना बेहतर होंगे आपकी तैयारी उतनी ही स्ट्रांग होगी UPSC की भी, और आप उतने ही बेहतर परफॉर्म करेंगे अपने एकेडमिक्स में भी। एडजस्टमेंट की बात हम वही कह रहे हैं कि आपको देखना होगा कि कब आपके लिए क्या जरूरी है, किस समय आपका कॉलेज आपके लिए जरूरी है और किस समय आपकी UPSC की प्रिपरेशन आपके लिए जरूरी है। अगर आपने ये बैलेंस स्टैब्लिश कर लिया तो UPSC क्रैक करने से आपको कोई रोक नहीं सकता। और जब आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा आप इतने स्ट्रांग होंगे अपनी तैयारी में कि आप पहले अटेम्प्ट में UPSC क्लियर करने के दावेदार होंगे। इसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है एंड that is guidance. अगर आपको गाइडेंस नहीं मिल रहा है तो आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आपके लिए क्या जरूरी है और क्या जरूरी नहीं है। ऐसे केस में अक्सर आप मिसगाइड हो सकते हैं, गलत रिसोर्सेज की ओर जा सकते हैं। गाइडेंस लेने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। आपके पास कोई सीनियर हैं, कोई ऐसा पर्सन है जो इस प्रिपरेशन में बहुत पहले से है, कोई फैकल्टी मेंबर हैं जो आपकी हेल्प कर सकते हैं, आप उनकी मदद लीजिए ताकि आप ट्रैक पर रहें। लेकिन अगर ऐसा कोई केस नहीं बन पाता है तो आपके पास एक अल्टरनेटिव, एक ऑप्शन जरूर रहता है। मे बी आपको अभी तक जानकारी लग गई हो, मे बी ना लगी हो। एक बहुत लंबे समय से स्ट्रगल था, क्वेरी थी कि स्टूडेंट्स अपनी ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के साथ UPSC के प्रिपरेशन में जाना चाहते हैं, लेकिन PwonlyIAS के पास कुछ खास ऑप्शंस अवेलेबल नहीं थे। हम नहीं चाहते थे कि आपका एकेडमिक्स कॉम्प्रोमाइज हो UPSC प्रिपरेशन के चक्कर में, जो कि आपका बेस मजबूत करता है। बहुत ही रिसर्च के बाद, डेटा एनालिसिस के बाद एक प्लान तैयार किया गया जिसमें तीन साल में आपकी UPSC प्रिपरेशन करवाई जा सकती है और वहां पर आपकी ये प्रॉब्लम तो रिजॉल्व हो जाएगी and that is to seek guidance. आपको गाइडेंस मिल जाएगा और इसी पर्पज से OnlyIAS ने लॉन्च किया UPSC PRARAMBH।
UPSC PRARAMBH एक तीन साल का प्रोग्राम है जिसमें आप अपनी UPSC को प्रिपेयर कर सकते हैं और कॉलेज के साथ इसमें इस बात का पूरा ध्यान रखा जाएगा कि आपके कॉलेज की जो प्रिपरेशन है वो कॉम्प्रोमाइज ना होने पाए। अब देखिए, जो तीन सालों का ये पूरा प्लानर है ये कैसे वर्क करता है, मैं आपको इसको बता देता हूँ। ये लगभग उन सभी नीड्स को पूरा करने की कोशिश करता है जिसके बारे में अभी तक हम लोग चर्चा कर रहे थे। जैसे कि आपके, अगर मैं मान लेता हूं कि आप किसी भी थ्री ईयर कोर्स में इनरोल्ड हैं, अगर आप मेडिकल और इंजीनियरिंग में हैं तो वो ऑफकोर्स चार साल का कोर्स हो जाएगा। ये तीन साल के हिसाब से एक स्टाइल्ड कोर्स है, जिनका कोर्स चार साल का है उन्हें एक एडिशनल ईयर मिलेगा प्रिपरेशन के लिए। जब आप पहले साल में होंगे तो पहले साल को एक टाइटल दिया गया है, दैट इज आधारशिला, मतलब तीन साल और छह सेमेस्टर। तो आपकी पूरी प्रिपरेशन को यहाँ पे छह सेमेस्टर्स में डिवाइड कर दिया गया है। इन छह सेमेस्टर्स में जो आपका पहला सेमेस्टर होगा वो आपके एनसीईआरटी और फंडामेंटल्स पर फोकस्ड होगा। बहुत कम समय मिलता है फर्स्ट सेमेस्टर में, लेकिन उसमें एनसीईआरटीज को इतना स्ट्रांगली तैयार कर दिया जाएगा कि आपके फंडामेंटल्स एकदम तैयार हो जाएंगे। उसके बाद जब आपका दूसरा सेमेस्टर स्टार्ट होगा उसके साथ ही आपकी मेन स्ट्रीम स्टडी जो है वो शुरू हो जाएगी। तो पहले सेमेस्टर में एनसीईआरटी और दूसरे सेमेस्टर में आपका मेन जीएस का पार्ट स्टार्ट हो जाएगा। सेकंड सेमेस्टर में आप अपनी जीएस के पार्ट को लेकर कंफर्टेबल हो जाएंगे और आप इस तैयारी में लगभग एंटर कर चुके होंगे। और उसके बाद जब सेकेंड ईयर स्टार्ट होगा और इस सेकेंड ईयर में आप पहुंचेंगे अपने थर्ड सेमेस्टर में, तो वहां पर इस पूरे साल को नाम दिया गया है अग्रिम पड़ाव। अग्रिम पड़ाव में चूंकि आप अपने सेकेंड सेमेस्टर में जीएस को लेकर कंफर्टेबल हो चुके हैं तो आपके थर्ड सेमेस्टर के साथ आपके ऑप्शनल और सी सेट को भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। OnlyIAS जितनी भी ऑप्शनल्स ऑफर करता है वो सभी आपके लिए अवेलेबल होंगे। आप उनमें से जो भी पिक करते हैं वो आपके इस कोर्स का पार्ट होगा और सी सेट की क्लासेस भी पैरेलल होने लग जाएंगी। जब आपकी जीएस की क्लासेस होंगी तो वो इन जनरल दो पार्ट्स में डिवाइडेड होंगी। 1.5 आवर्स की आपकी एक क्लास होगी और 1.5 आवर्स की एक क्लास होगी। चूंकि एकेडमिक्स के साथ आपकी प्रिपरेशन करवाई जा रही है तो आपकी जो भी क्लासेस होंगी वो 4 पीएम के बाद होंगी, मतलब चार बजे से पहले आपकी कोई भी क्लास नहीं रखी जाएगी। आप सुबह से उठ के करंट अफेयर्स पढ़िए और पूरे दिन अपने कॉलेज को डिवोट करिए, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चार बजे के बाद अपनी UPSC प्रिपरेशन में लग जाइए। जो डिवीजन मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था वो बहुत ही प्रैक्टिकल डिवीजन है जिसके बेसिस पर इस कोर्स को प्रिपेयर किया गया है। तो आपकी जो क्लासेस हो रही हैं सेकेंड ईयर में वहां पे ऑप्शनल और सी सेट को भी इंक्लूड कर दिया जाएगा। तो पूरा third and fourth semester devoted होगा आपके जीएस, ऑप्शनल और सी सेट के लिए। जब आप आएंगे तीसरे साल में तो हम उसे कहेंगे फाइनल अभ्यास। फाइनल अभ्यास में जो आपका पांचवां सेमेस्टर होगा वहां पर आपके जीएस के पार्ट को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट किया जाएगा। और जब आप पहुंचेंगे अपनी छठे सेमेस्टर में, यानी कि फाइनल सेमेस्टर, अगर आप तीन ईयर कोर्स में हैं तो वहां पर रिगरस प्रैक्टिस होगी, टेस्ट होंगे, रिवीजन करवाया जाएगा और इन सभी चीजों के साथ तीन साल में आप इतने प्रिपेयर्ड होंगे कि आप एग्जाम देने की कंडीशन में होंगे। अब देखिए, UPSC की प्रिपरेशन तो इन तीन सालों में हो जाती है, लेकिन हमने एक तीन साल का बहुत ही बड़ा सा समय लिया है आपकी प्रिपरेशन के लिए। मैंने दो बच्चों को बात करते हुए सुना, उसमें एक बच्चा ह्यूमैनिटीज का था और दूसरा टेक्निकल बैकग्राउंड का। तो टेक्निकल बैकग्राउंड के बच्चे ने मजाक में कहा ह्यूमैनिटीज के बच्चे से कि आपको पता है बीए, बीएससी और बीकॉम वाले UPSC की तैयारी करने क्यों आते हैं? उस बच्चे ने पूछा क्यों आते हैं?
तो उस बच्चे ने आंसर किया, क्योंकि उनके पास करने को कुछ होता ही नहीं है। ये बात मजाक में की गई थी, लेकिन इसके पीछे एक कड़वी सच्चाई है, और वो कड़वी सच्चाई ये है कि ये जो एकेडमिक कोर्सेस हैं ये आपको कोई मार्केट ओरिएंटेड स्किल प्रोवाइड नहीं करवाते हैं। इसीलिए कई बार जब आप तीन साल के बाद मार्केट में उतरते हैं एक नई दुनिया में और आप सोचते हैं कि आप कुछ जॉब या कुछ काम करें अपने लिए, तो आपके पास कोई स्किल नहीं होती जो कि बीटेक, मेडिकल या फिर अदर बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के पास हो सकती है। स्पेसिफिकली अगर कोई मैनेजमेंट बैकग्राउंड का है तो उनके पास कुछ ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, लेकिन अदर बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के पास ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होते। और यही कारण है कि इस तीन साल के कोर्स में पहले दो साल डिवोट किए जा रहे हैं स्किल्स के लिए। अगर हम स्किल्स की बात करें तो आपका जो पहला सेमेस्टर होगा वो डेडिकेटेड होगा कम्युनिकेशन के लिए। कम्युनिकेशन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इंग्लिश कम्युनिकेशन, जो कि आपके स्किल का हिस्सा बन जाता है। फोकस किया जाएगा आपकी स्पीकिंग के ऊपर, ग्रामर के ऊपर, कम्युनिकेशन और एक्टिव लिसनिंग के ऊपर भी फोकस होगा। एट द सेम टाइम यहीं पर आपको कुछ और सॉफ्ट स्किल्स भी प्रोवाइड करवाई जाएंगी, जैसे कि ब्लॉग राइटिंग, अगर आप आगे चल के कोई ब्लॉग वगैरह लिखना चाहते हो, विकीपीडिया राइटिंग, कोरा पर आप अच्छी तरीके से कैसे लिख सकते हैं, लेटर्स एंड रिपोर्ट्स आप कैसे लिख सकते हैं, इन सारी चीज़ों को कम्युनिकेशन के इसी पार्ट में प्रिपेयर करवा दिया जाएगा। अब आप कम्युनिकेशन में बिल्कुल स्ट्रांग होंगे और आपका ये पहला सेमेस्टर आपके इंटरव्यू के लिए एक बून साबित होगा, जहां पर आप बहुत बढ़िया तरीके से चीज़ों को कम्युनिकेट कर पाएंगे। जो आपका दूसरा सेमेस्टर होगा वो डेडिकेटेड होगा कुछ हार्ड स्किल्स के ऊपर, कुछ हार्ड स्किल्स जो किसी कोर्स के फॉर्म में कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, लेकिन ये जॉब्स कैटर करती हैं। इन हार्ड स्किल्स में आपको power point presentation, Microsoft Excel, Word, Canva और कुछ बेसिक एडिटिंग टूल्स के बारे में सिखाया जाएगा। डेटा कैसे सॉर्ट किया जाता है, पैरेलली गूगल के कुछ टूल्स हैं जैसे कि Google Doc, Google Sheets, Google Slides, इनके बारे में भी आपको प्रिपेयर करवाया जाएगा। कई सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई टूल्स आज डेवलप हो चुके हैं, जैसे कि चैट जीपीटी एंड ऑल, इनके बारे में भी आपको इसी पार्ट में प्रिपेयर करवाया जाएगा। मतलब आप बिल्कुल अवेयर होंगे और आपके पास स्ट्रॉन्ग हार्ड स्किल्स होंगी जिनसे आप कोई भी काम बहुत आसानी से कर पाएंगे। जो आपका तीसरा सेमेस्टर होगा वो डेडिकेटेड होगा मैनेजरियल स्किल के ऊपर, और हम इसे सॉफ्ट स्किल कह सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ इंडस्ट्रियल लेवल के स्किल्स प्रोवाइड करवाने की कोशिश की जाएंगी, जैसे कि आप किसी भी कंपनी में जाते हैं और आपको जनरली हायर किया जाता है तो आप कैसे चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, क्या आपको परसुएट करना आता है, क्या आप टीम बिल्ड करके उसे मैनेज करना जानते हैं, इन सभी चीज़ों को आपको थर्ड सेमेस्टर में सिखाया जाएगा। अगर आपको ऐसा मौका मिलेगा तो आप मैनेजरियल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बेहतर तरीके से ट्रेंड होंगे। और जो आपका चौथा सेमेस्टर होगा यहाँ पे कुछ फर्दर सॉफ्ट स्किल्स को डेवलप किया जाएगा, जैसे कि आप कैसे क्राइसिस के सिचुएशन को मैनेज कर सकते हैं, आपकी निगोशिएशन स्किल्स कैसी हैं, आपका टीम मैनेजमेंट कैसा है, इन सारी चीज़ों को इस आपके फोर्थ सेमेस्टर में डेवलप किया जाएगा।
मतलब कि जो स्किल्स हैं, तीसरे साल में देखिए किसी भी एक्स्ट्रा स्किल को नहीं रखा गया है। तीसरा साल इसलिए है कि हम ये मान के चलते हैं कि ये वो ऐसा साल होगा जहां पर आप फुल फ्लेज्ड UPSC की प्रिपरेशन करेंगे, वहां पे कोई डेविएशन नहीं चाहिए। ऑल्दो जो आपका दूसरा साल होगा प्रिपरेशन में, वहां पे आपको किसी और एग्जाम के प्रिपरेशन का भी मौका मिलेगा। जैसे अगर आप कोई और ऐसा एग्जाम प्रिपेयर करना चाहते हैं जिसे यूपी, UPSC के अलावा जो पीडब्ल्यू ऑफर करता है, तो आप उसे ले सकते हैं। हम यूजुअली रिकमेंड तो नहीं करते, लेकिन अगर आप कोई और एग्जाम भी प्रिपेयर करना चाहते हैं पैरेलली किसी और ऑप्शन के तौर पे, तो वो आपको मिल जाएगा कोर्स के पार्ट के तौर पे ही, ऑल्दो नॉट रिकमेंडेड। तीसरा साल जो आपका है वो पूरी तरीके से revision, current affairs, optional revision, इन सब के ऊपर डेडिकेटेड होगा। पैरेलली मंडे टेस्ट, कुछ मिनी टेस्ट होंगे। जिस तरीके से आपका सेमेस्टर का टेस्ट होगा आपके एकेडमिक्स में, बिल्कुल वैसे ही आपने एक सेमेस्टर में UPSC में जितना प्रिपेयर किया है उसके लिए भी काइंड ऑफ टेस्ट हो जाएगा, ताकि जैसे एनसीईआरटी वाला आपका पहला सेमेस्टर कंप्लीट होता है तो फिर उसके बाद एनसीईआरटी का टेस्ट हो जाएगा, देखा जाएगा कि आप कितना बेहतर प्रिपेयर्ड हैं एनसीईआरटी के पार्ट में। इस तरीके से जो आपका UPSC PRARAMBH का ये पूरा पैटर्न है, ये start early crack early principle पर बेस्ड है, जहां पर आप UPSC रेडी होते हैं प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए, पैरेलली आप मार्केट रेडी होते हैं सॉफ्ट स्किल और हार्ड स्किल्स के लिए। ये तीन साल पीडब्ल्यू OnlyIAS के साथ आपके बहुत ही स्ट्रांग हो सकते हैं, जहां पर आप एक बेहतर और स्किल्ड इंडिविजुअल के तौर पे डेवलप होंगे जो UPSC क्रैक करने के लिए भी तैयार होगा। उम्मीद करता हूं इस सेशन से ना केवल आपने ये सीख लिया होगा कि आप अपनी UPSC प्रिपरेशन को अपनी कॉलेज के साथ कैसे कंटिन्यू कर सकते हैं, एट द सेम टाइम आपने ये भी समझ लिया होगा कि there is an available option जिसका इस्तेमाल करके आप और बेहतर तरीके से UPSC की प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो फिर ये प्रिपरेशन का तरीका कितना बेहतर हो सकता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं एक और सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।